नमस्कार, आप देख रहे हैं Desh Rojana. मैं हूं बेनजीर हाशमी। बुलेटिन में शुरुआत करेंगे पहले खास सुर्खियों के साथ, फिर बात करेंगे हरियाणा की बड़ी और खास खबरों की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने झारखंड विधानसभा के पहले फेज में होने वाली तैंतालीस सीटों पर चुनाव के लिए दो रैलियां करने पहुंचे। मोदी ने हेमंत सोरेन का नाम लिए बिना उनके और उनके मंत्रियों के भ्रष्टाचार का जिक्र किया। उत्तराखंड में हुआ बड़ा सड़क हादसा, अब तक 36 लोगों की हुई मौत, छह घायल, बस में 42 लोग थे सवार। मोड़ पर बेकाबू होकर बस 150 फीट नीची गहरी खाई में गिरी। बीजेपी के बागी नेता गोपाल शेट्टी ने नामांकन लिया वापस, बोरीवाली से निर्दलीय भरा पर्चा। आपको बता दें, महाराष्ट्र में आज नामांकन वापसी का आखिरी दिन। दिल्ली की हवा हुई जहरीली, एक्यूआई 400 के पार पहुंचा, सांस संबंधी मरीजों की संख्या बढ़ने लगी। आगे छह दिन तक प्रदूषण कम होने के आसार नहीं। दिल्ली विधानसभा चुनाव से पहले नेताओं के दल बदलने का दौर हुआ शुरू, बीजेपी को लगा एक और बड़ा झटका। लक्ष्मी नगर सीट से बीजेपी के नेता बीबी त्यागी ने पार्टी को बड़ा झटका देते हुए आम आदमी पार्टी में हुए शामिल। यूपी, पंजाब, केरल में उपचुनाव की तारीख बदली गई, चौदह सीटों पर अब तेरह जगह 20 नवंबर को होगी वोटिंग। त्योहारों की वजह से बदला गया शेड्यूल। बात करें शेयर बाजार की तो सेंसेक्स में 1300 अंक गिरकर चौहत्तर हजार चार सौ के पार आया, वहीं निफ्टी भी 400 अंक से ज्यादा से फिसला। तो ये थी दिन भर की ताजा सुर्खियां। बात करते हैं हरियाणा की खास खबरों की। गुरुग्राम की दो सौ चौरानवे अवैध कॉलोनियों में रहने वाले लोगों को बड़ी राहत मिलने के आसार हैं। नगर निगम ने इन कॉलोनियों का सर्वेक्षण पूरा कर लिया है और सरकार को अपनी रिपोर्ट भी सौंप दी है। दरअसल सरकार से मंजूरी मिलते ही इन कॉलोनियों को नियमित किया जा सकता है, जिससे यहां रहने वाले लाखों निवासियों को पहली बार पानी, सड़क, सीवर और बताते चले कि स्थानीय निकाय विभाग ने फरवरी 2023 में नगर निगम को इन कॉलोनियों की सूची जारी की थी। इनमें उन्हें तय मानकों के अनुसार नियमित करने का निर्देश दिया गया था। इसके तहत सर्वे में कॉलोनियों की सड़क चौड़ाई, कॉलोनियों का क्षेत्रफल और भूमि की वैधता जैसे मानकों की जांच की गई है। इन काम में आठ महीनों का समय लगा, जिससे निगम ने यह सुनिश्चित किया कि सर्वे के दौरान सभी कॉलोनियों को गहराई से आंका जाए। हरियाणा में सुबह शाम के समय ठंड पड़नी शुरू हो गई है, तो वहीं प्रदेश में न्यूनतम तापमान 15 डिग्री के आसपास तक पहुंच रहा है। वहीं बता दें कि अधिकतम तापमान 32 से 34 डिग्री तक पहुंच रहा है। बात करें हिसार प्रदेश में सबसे प्रदूषित शहरों में शुमार हो गया है, जहां सुबह तीन बजे से एक्यूआई 500 तक बना हुआ है। इसी तरह जींद में एक्यूआई 400 से ऊपर चला गया है। दोनों स्थानों के आसपास कल सबसे ज्यादा पराली के केस दर्ज किए गए हैं। दरअसल आपको ये भी बता दें कि हरियाणा के 20 शहरों में एक्यूआई 300 से ऊपर दर्ज किया गया है। बीते रविवार को पराली जलाने के 19 नए केस मिले हैं। इनको मिलाकर कुल आंकड़ा आठ सौ सत्तानवे तक पहुंचा है। शुक्रवार को पराली जलाने के कुल 35 केस सामने आए थे।
हरियाणा विधानसभा चुनाव में मिली हार के बाद भजनलाल परिवार एक बार फिर लोगों के बीच पहुंच रहा है। आपको बता दें कि कुलदीप बिश्नोई और उनके बेटे भव्य बिश्नोई आदमपुर के विभिन्न गांव में जाकर धन्यवादी दौर कर रहे हैं, जहां तीन दिवसीय दौरे का आज अंतिम दिन है। तीन दिन में बिश्नोई परिवार चौवन गांव को कवरेज कर रहे हैं, जिनमें दो दिन में आधे से ज्यादा कवर कर लिए गए हैं। दौरे के दौरान भव्य बिश्नोई और कुलदीप बिश्नोई लोगों से संवाद कर रहे हैं, वहीं हार पर भी मंथन किया जा रहा है। बताते चले कि बिश्नोई परिवार गांव जाकर, दरअसल आपको बता दें कि भव्य बिश्नोई का परिवार गांव-गांव जाकर ये कह रहा है कि आदमपुर उनका परिवार है, अगर थोड़ा जोर और लगा देते तो भजनलाल परिवार का स्वामीण दौर वापस आ सकता था, मगर फिर भी लोगों के काम ना पहले रुके थे और ना ही अब रुकेंगे। छठ पूजा के लिए हरियाणा में चलाई गई स्पेशल ट्रेन। दरअसल देश भर में छठ मैया की पूजा को लेकर तैयारियां शुरू हो गई हैं। एक तरफ बाजार सजना शुरू हो गए हैं तो वहीं दूसरी तरफ घरों में साफ सफाई और सजावट का काम जारी है। आस्था का महापर्व छठ पूजा मनाने के लिए उत्तर प्रदेश एवं बिहार के लोग अपने घरों की ओर लौटने लगे हैं, जिससे रेलवे स्टेशनों पर यात्रियों की भारी भीड़ देखने को मिल रही है। रेलवे स्टेशनों पर यात्रियों के लिए पर्याप्त व्यवस्था कर रही है। आपको बता दें कि छठ पूजा के लिए रविवार सुबह पाँच बजकर पचास मिनट पर हिसार स्टेशन से रेल चलाई गई, जो सुबह पाँच बजकर पचास मिनट हिसार से पुणे के लिए रवाना हुई। ये पुणे में हड़पसर तक चलेगी। पहले दिन 200 से अधिक यात्रियों ने इसमें सफर किया। वहीं इसके साथ ही भटिंडा से गोरखधाम एक्सप्रेस में भी रविवार को भारी भीड़ देखने को मिली। भीड़ के कारण रेलवे की ओर से वेटिंग भी खत्म कर दी गई है। इससे यात्रियों को परेशानी का सामना भी करना पड़ रहा है। कई यात्री गोरखधाम एक्सप्रेस में जनरल डिब्बों में बढ़ोतरी की मांग कर रहे हैं। तो ये थी दिन भर की ताज़ा सुर्खियों के साथ हरियाणा की खास खबरें। कल फिर होगी मुलाकात ऐसी ही खास खबरों के साथ। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Desh Rojana. नमस्कार।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।